तो आपके सिलेबस में ओनली यूनिट फोर तक है, मतलब एक इंट्रोडक्शन है, दूसरा आपका public sector and private sector entrepreneurship, तीसरा आपका सोर्स ऑफ बिजनेस आइडिया, और चौथा आपका है मोबिलाइजिंग। तो आपको चार चैप्टर हैं, चार चैप्टर हैं, चार चैप्टर बहुत ज़्यादा नहीं है, चार चैप्टर बहुत ज़्यादा नहीं है, एक दिन में कर सकता हूँ, पूरा समझ में। अगर तुम लोग मूड बना के आओ, नाश्ता वास्ता लेकर, खुद खाना हमको भी खिला देना, शाम तक ख़त्म कर देंगे। <laughs> तो इतना ज़्यादा है नहीं, तो ज़्यादा सिलेबस देखो, थ्योरी का ज़्यादा चाप नहीं है। मेन जो चाप है किसका, इकोनॉमिक्स का। इकोनॉमिक्स छोटा छोटा करके बहुत चैप्टर है, सप्लाई अलग है, डिमांड अलग है, प्रोडक्शन अलग है, रेवेन्यू अलग है, मार्केट अलग है, कंज्यूमर अलग है, बेसिक अलग है, और एग्जाम भी पहले होता है, तो इकोनॉमिक्स पहले ख़त्म करना। अगर हम लोग का प्रैक्टिकल थोड़ा डिले भी होगा ना चलेगा, पर इकोनॉमिक्स पहले ख़त्म करना। इकोनॉमिक्स से बच्चा बहुत फेल हो रहा है, ठीक है। तो कल तो मैंने कोशिश करके इकोनॉमिक्स का पूरा वो दे दिया था, एक मतलब वो दो दिन का, दो दिन का बेसिक मैंने एक दिन में दिया था। जल्दी जल्दी मैं बोल रहा था कि ऑलरेडी क्लास बहुत डिले है, इसलिए मैं फटाफट दे रहा था। तो वो तुम लोग इनरोलमेंट ले लेना, इनरोलमेंट लेकर के तुम लोगों को ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है, सब कुछ कर लेंगे। आ जाओ, सबसे पहले ना हम आपको पहले आप नोट्स मत देखो, ये हाईलाइटेड पॉइंट का मतलब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें सिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले हम लोग ये सीखेंगे सर ये एंटरप्रेन्योर होता कौन है और ये एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है, क्योंकि तुम्हारे सिलेबस का नाम क्या है, Entrepreneurship Development, या इसको सिंपली बोलते हैं Entrepreneurship Development, पर उसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, Entrepreneurship Development, ठीक है, ये चैप्टर का नाम है। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा सर एंटरप्रेन्योर होता कौन है, ठीक है। देन आपको समझना पड़ेगा ये एंटरप्रेन्योरशिप होता क्या है, ये आपको पहले समझना, एंटरप्रेन्योर क्या होता है और एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है। मैं पहले ना आपको कुछ बताना चाहता हूँ, ध्यान समझना। सपोज मैं एक कोचिंग सेंटर चला रहा हूँ, ये कोचिंग सेंटर चला रहा हूँ, ठीक है। अब ध्यान समझिएगा, इस कोचिंग सेंटर में मुझे कितना स्टूडेंट का रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से मुझे पड़ेगा कि चालीस स्टूडेंट बैठ बैठाना है या सौ स्टूडेंट बैठाना है, उसके हिसाब से मुझे क्या लेना पड़ेगा, स्पेस लेना पड़ेगा। सेंटर में जो भी इन्वेस्टमेंट है वो कौन करेगा, मैं करूँगा। इस चैप्टर में अगर किसी, इस सेंटर में अगर किसी टीचर का रिक्वायरमेंट है, for example for example math वैथ आ गया, मुझे मैथ आता है बट मैं सोचता हूँ कि आपको मैथ वाला टीचर बढ़िया मिले, सिर्फ मैथ पढ़ाता है, तो डिसीजन कौन लेगा, मैं लूँगा, मैथ वाले टीचर को बुलाना है या नहीं।
समझ गए ना। सपोज आपके यहाँ पे कोई अलग सब्जेक्ट आ गया जो कॉमर्स में पहले नहीं था, कोई साइंस वाइंस वाला, साइंस वाइंस वाला ढुका दिया, होता ना एडिशनल में लोग कुछ भी ढुका देते हैं। अब उस टीचर को बुलाना है या नहीं बुलाना, वो डिसीजन कौन लेगा? इसके अंदर कैपिटल भी कौन लगाएगा? मैं लेगा। डे टू डे मेंटेनेंस का डिसीजन कौन लेगा? स्टाफ कौन रहेगा? रिस्क कौन लेगा? भाई रिस्क, सेंटर खोलना भी तो रिस्क है ना, हो सकता है स्टूडेंट आए या ना आए, ठीक है। अब बताओ, इन्वेस्टमेंट मैं कर रहा हूँ, रिस्क मैं ले रहा हूँ, सारा का सारा डिसीजन, चाहे छोटा, चाहे छोटा डिसीजन या बड़ा डिसीजन हो, कौन ले रहा है? मैं ले रहा हूँ। आ जाए लैंड कैपिटल। अच्छा याद करो, मैंने कल समझाया था ना, प्रोडक्शन का मतलब क्या, एक्सचेंज। अच्छा आप लोगों को ना रिकॉर्डिंग मिल जाए, टेंशन मतलब। अब आप बताओ, इस कोचिंग सेंटर में सर्विसेज आपको क्या मिल, सेटिस्फैक्शन, और इस सर्विसेज के बदले मैं क्या ले रहा हूँ? पैसे ले रहा हूँ। घर पे मैंने सर्विस दिया, बदले में क्या लिया? अरे मैंने सर्विस दिया, बदले में क्या लिया? फीस दिया। This is the exchange. मेरे सर्विसेज से आपको क्या मिल रहा है? सेटिस्फैक्शन। जहाँ पे सेटिस्फैक्शन और एक्सचेंज होता है उसको क्या बोलते हैं? प्रोडक्शन। क्या इस कोचिंग सेंटर में प्रोडक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा? हो रहा है। आ जाओ, आ जाओ। क्या इस कोचिंग सेंटर में प्रोडक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा? क्या इस कोचिंग सेंटर, आगे आगे पीछे बैठ, क्या इस कोचिंग सेंटर में प्रोडक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है ना, ठीक है। अब आप बताओ, इस कोचिंग में लैंड का डिसीजन कौन, मतलब कितना लैंड का रिक्वायरमेंट है उसका डिसीजन कौन लेगा? कितने लेबर का रिक्वायरमेंट है, मतलब कितने स्टाफ का रिक्वायरमेंट है, कितने टीचर का रिक्वायरमेंट, उसका डिसीजन कौन लेगा? कितना इन्वेस्टमेंट मतलब कितना कैपिटल लगेगा, साथ ही साथ आप लेंगे, प्रॉफिट होगा हम लेके जाएंगे। आए भाषा में तो कहने मतलब रिस्क के बदले क्या होता है? रिवार्ड होता है। बदले क्या होता है? रिवार्ड। जहाँ पे रिस्क है वहीं पे रिवार्ड भी है। मैं प्रॉफिट लेके जा रहा हूँ, बदले में मैं रिस्क उठा रहा हूँ, प्रॉफिट के बदले में क्या उठा रहा हूँ? रिस्क उठा रहा हूँ। डिसीजन सारा किसका? मेरा। लैंड लेबर कैपिटल का पूरा का पूरा डिसीजन किसका? अच्छा, रिसोर्सेस को आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई करना, कितना लैंड लगेगा, कितना लेबर, रिसोर्सेस का आइडेंटिफिकेशन कौन कर, मैं कर रहा हूँ। ऐसे बंदे लैंड लेबर कैपिटल आइडेंटिफाई, उनको प्रोक्योर करे, प्रोक्योर करके उनको एक्वायर करे, एक्वायर समझते हो ना, ला कर मतलब कोचिंग, कोचिंग में लाना। आज ये टेबल वगैरह कौन लाया? मैं। तो रिसोर्सेस को आइडेंटिफाई करें, बिजनेस में लेकर आए, साथ ही साथ रिस्क उठाए, साथ ही साथ क्या रहे, रिस्क उठाए। जो खुद मोटिवेटेड हो तभी तो आप। अच्छा मैं ऐसे बोला, और बताओ ठीक है ना सर, तो मेरा चेहरे पे खुद बारह बजा हुआ है, भी कभी ना कभी तुम्हारा ही बारह बज जाएगा। अब तो और तुम बताओ, टीचर ही मोटिवेटेड नहीं है, या तुम जहाँ पे काम कर रहे हो बॉस ही मोटिवेटेड नहीं है, काम करने में मज़ा आता है क्या? नहीं। यहाँ पे स्पिरिट होती है, काम करने में मज़ा भी आता है। जो खुद मोटिवेटेड रहे, अपने बाकी मेंबर को मोटिवेटेड, जो रिस्क ले, इन्वेस्टमेंट करे, कैपिटल लगाए, ऐसे बंदे क्या बोलते हैं? एक एक वर्ड बोलते हैं, आपके पापा अगर अपना खुद का बिजनेस, क्या बोलते हैं? बिजनेस, क्या बोलते हैं? बिजनेसमैन। देखना, business entrepreneur, basic difference, basic difference क्या? नॉर्मली लोग कचौड़ी का खोल के बोलते हैं एंटरप्रेन्योर, कचौड़ी का दुकान खोल के कोई एंटरप्रेन्योर नहीं। लेकिन अगर वहाँ पे ना इनोवेशन किया, कुछ ऐसा बिजनेस कर रहा है तो आज तक किसी ने नहीं किया, या वो जो बिजनेस कर रहा है ना टेक्नोलॉजी, इस बिजनेस इनोवेशन आज ऐसे बाप दादा ने कचौड़ी, हम भी bcom कर कचौड़ी क्या बोलेंगे बिजनेस, लेकिन हम स्विगी में बेच रहे हैं। मेरा कचौड़ी सिर्फ कलकत्ता में नहीं बिकता है, मेरा पूरा ऑल ओवर इंडिया, मेरा बहुत सारे आउटलेट आ गए, ठीक है। मेरा कचौड़ी का जो डिज़ाइन है ना वो कंप्यूटर डिसाइड कर, समझ रहे हो? <laughs> तो कहने का मतलब मेरा जो बिजनेस है ना उसमें टेक्नोलॉजी है, तो बहुत सारा क्या है, इनोवेशन है। मैं बहुत छोटे लेवल बिजनेस नहीं कर रहा हूँ, मैं बड़े लेवल बिजनेस, और उसमें ना इन्वेस्टमेंट सिर्फ मैं नहीं लगाया हूँ, मैंने उस कचौड़ी वाले बिजनेस को एक कंपनी में कन्वर्ट कर दिया। कंपनी में कन्वर्ट करके मैं लोगों से पैसा ले रहा हूँ, बदले में शेयर। हल्दीराम वगैरह नाम सुना है, बड़े लेवल पे काम हो रहा है। ऐसे लोगों रीज़न क्या है वहाँ पे, क्या है बिजनेस और एंटरप्रेन्योर बेसिक, देखो दोनों का डेफिनेशन सेम ही है, क्योंकि जैसे एक बिजनेसमैन, मान लो तुम्हारे पापा का अपना दुकान है, तो लैंड वही डिसाइड करेंगे, तो कितना बड़ा दुकान का साइज होगा वही डिसाइड करेंगे, लेबर भी वही डिसाइड करेंगे, कैपिटल भी वही डिसाइड करेंगे, रिस्क भी वही लेंगे। एंटरप्रेन्योर भी तो सब कुछ आ रहा था सेम सेम, डिफरेंस कहाँ गया? इनोवेशन में। डिफरेंस कहाँ गया? इनोवेशन। अच्छा, ज़्यादा मोटिवेटेड कौन होता है? एंटरप्रेन्योर। उसके उसका ही ड्रीम है, पता है क्या ड्रीम है? कि उसको छोटे लेवल पे काम नहीं करना, बड़े बड़े लेवल पे काम करना। अभी मैं अभी बहुत सारे एग्जाम्पल प्रैक्टिकल दूंगा ना, तुम लोग उसको रिलेट करना। अभी मैं थोड़ा बेसिक पकड़ रहा हूँ। जो सबसे ज़्यादा मोटिवेटेड कौन होता है? एंटरप्रेन्योर। हमारे पापा आना है, रात में आना है, <laughs> ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं होते, ठीक है। तो हाईली मोटिवेटेड एंटरप्रेन्योर। अच्छा, कौन बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल है? अगर एंटरप्रेन्योर ने कोई डिसीजन लिया, कल को कुछ गलत हो गया, तुरंत वो अपने डिसीजन काम करके और जैसा सिचुएशन होगा उस हिसाब से खुद हमारे पापा क्या है, बाप दादा ने बोला था यही डालना, यही ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा नहीं करते, फ्लेक्सिबिलिटी नाम का कोई चीज़ नहीं। दुकान में सौ साल पहले जो पेंट लगा वही पेंट लगा आज भी, बोलते ये हटे, ये हटेगा तो कस्टमर चला जाएगा। वहाँ पे ना तो बिजनेसमैन में ना तो बहुत इनोवेटिव, ना बहुत, ना बहुत ज़्यादा हाँ फ्लेक्सिबिलिटी होती, और मतलब एक्सपेंड के बारे में आप भी देखिएगा आपके एरिया में जो दुकान है, आप बचपन थे, बचपन में थे तब भी वही दुकान है और आज भी वही दुकान है, ज़्यादा लोग एक्सपेंड नहीं करते। बेसिक डिफरेंस यही आ जाता है कि एक जन बहुत हाईली मोटिवेटेड है, बहुत क्विक डिसीजन लेता है, बहुत इनोवेटिव है, समझ रहे हैं? बहुत इनोवेटिव है, बहुत फ्लेक्सिबल है, इसके अंदर वो लीडरशिप क्वालिटी आती है जो बहुत बड़े लेवल पे काम कर रहा है। आपने एम बी ए चाय वाले का नाम, क्या एम बी ए चाय वाले ने चाय ही तो बेचा, चाय बहुत पहले से बिकती हुआ इंडिया, चाय तो बहुत, भाई चाय तो बहुत पहले से बिकती, एम बी ए चाय वाले ने क्या कर दिया, ऐसा क्या कर दिया जो हिट हो गया पूरे मार्केट में। राइट नाउ हिट नहीं चल रहा, बट एक टाइम पे पूरा बोलबाला था उसका, जगह जगह उसके आउटलेट खुल रहे थे। अब देखना चाय बेचा, हम नॉर्मल दुकान पे चाय पीसते हैं तो भाड़े मिलता है, उसने बोला नहीं, हम आपको जो कप देंगे, हम आपको जो चाय का कप देंगे उसमें देखना एम बी ए चाय वाले का लोगो लगा रहा था, है ना। प्लस आपको चाय के साथ साथ देखना चाय जहाँ पे पिला रहा है, एक आउटलेट में चाय पिला रहा है। नॉर्मली हम नॉर्मली वो चाय कहाँ पीते हैं, खड़े होकर पीते हैं। अरे नॉर्मली वो चाय कहाँ पीते हैं, खड़े होकर पीते हैं। वो बोला नहीं, हमारे आउटलेट में ये एसी में बैठ के चाय पीछे, और जगह जगह मोटिवेशन ला। कभी गए एम बी ए चाय वाले आउटलेट में गया है, देखना चाय पिला के मोटिवेशन दे रहा है, हर जगह मोटिवेशन लाइनिंग लाइनिंग चिपका दी है, यू कैन डू इट, पता चला चाय पी के क्या कर लेंगे। <laughs> तो हर जगह मोटिवेशन लगा के रखा हुआ है। चाय बेचा, वही समोसे बेचे, इवन घटिया समोसा बेचा। हमारे यहाँ दुकान पे तो फ्रेश समोसा मिलता है, वो सब तो वो कोल्ड वाला जो समोसा आता है उसको बाद तल करके दे दिया, फ्राई करके दे दिया। तो उसने क्या किया, पुराना चीज़ को नए तरीके से बेचा। अरे भाई समोसा बेचा, चाय बेचा, सैंडविच बेचा, क्या पहले से नहीं बिक रहा था? सेम चीज़ बिक रहा था, और उसका तरीका क्या था, तो बोलते हैं मॉडिफिकेशन, मॉडिफाई करना कि बिजनेस करेंगे अलग तरीके से करेंगे। क्या वो जो जोमेटो स्विगी पर रजिस्टर्ड था, एम बी ए चाय वाला क्या जोमेटो स्विगी रजिस्टर्ड था? उसका खुद का अपना ऑनलाइन डिलीवरी सिस्टम था, फ़ोन करिए घर पे पहुंचा देगा वो, समझ रहे हो ना। अच्छा क्या जगह जगह पर उसका आउटलेट था? एम बी ए चाय वाला का जगह जगह पे आउटलेट था। हमारे गणेश टॉकीज में देखो खुला हुआ है, हर जगह बंद हो, अलग अभी इसका दिन बेचारे खराब चल रहा है, ठीक है। तो उसने क्या किया, उसका देखो लगभग लगभग बीच में जब वो पीक पे था, देखना उसका हर जगह आउटलेट खुल रहा था। तो फ्रेंचाइजी सिस्टम किया था, कोई भी मेरा बिजनेस मॉडल में खरीदेगा तो वो उसको बीस पच्चीस लाख रुपए देना पड़ेगा, ठीक है ना। इस, इस चाय वाले बिजनेस को बड़े लेवल पूरे ऑल ओवर इंडिया में। चलो ये दूसरा एग्जाम्पल, लेंस कार्ट का नाम सुना?
चश्मा ही तो बेच रहा है, पहले नहीं बिकता था क्या चश्मा? मतलब क्या लग रहा है कि गांधी जी कौन चश्मा लगाते थे? तो चश्मा मतलब पहले गांधी जी को देख के लगता है चश्मा पहले से बिक रहा है। उसने क्या किया, अलग तरीके से मॉडिफाई तरीके से बेचा। पहले क्या होता था कि अगर आप डॉक्टर के पास जाते थे तो वो चश्मे का नंबर लिखता था, फिर आपको अलग से चश्मे की दुकान में जाना पड़ता था और उसके हिसाब से चश्मा बनवाना पड़ता था, आपको बनाना पड़ता है। राइट नाउ क्या बोलता है लेंस कार्ट वाले, जरूरत नहीं है, हमारे स्टोर पे आइए, आई चेकअप फ्री। आप कभी जाएंगे जाना देखना, आई चेकअप क्या है, फ्री। अब बताओ फ्री का माल किसको, सब जाता है फ्री वाले में, सब जाता है फ्री वाले में। अब तुम बताओ, जब तुम अब सुनो फ्री कहाँ होता, सुनो मान लो इस कोना में फ्री है, एंट्री रहेगा उस कोना में, देखना ध्यान था मार्केट स्टडी देखो, चेकअप होगा इस कोना में और एंट्री रहेगा वहाँ पे। अब तुम वहाँ से एंट्री करेगा तो इधर उधर तो देखेगा, अब इधर इधर स्टाइलिश स्टाइलिश चश्मा, बड़ा बड़ा आईना लगा हुआ, तो मन तो करे एक बार पहन के देखे, सड़ा हुआ शकल में अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है। तो कहने का मतलब क्या है कि आपके मन में वो, वो ख्याल आ जाएगा, आप अंदर जाओगे तो आई टेस्ट करेगा, बताएगा आपको चश्मा का रिक्वायरमेंट है या फलाना, फिर वो आपको ऑफर करेगा सर आप हमारे यहाँ से ले लीजिए, आपको गोल्ड मेंबरशिप देंगे। तो पता है चश्मा अगर एक बार लग गया जीवन भर गोल्ड कस्टमर बन जाओगे। एक बार वो लोग गोल्ड मेंबरशिप देता है, गोल्ड मेंबरशिप कितना होता है, एक साल का, चश्मा तो एक साल नहीं लगेगा, जितना दिन जिंदा रहोगे उतना दिन लगेगा। तो आपको फंसाने के लिए कि उसके जाल में तुम फंसो, तुमको क्या दे दिया, गोल्ड मेंबरशिप, दो हज़ार चश्मा एक हज़ार में, एट द एंड लॉस में नहीं है, चश्मा तो पाँच सौ का ही है, दाम बढ़ा के रखा था दो हज़ार, दाम बढ़ा के रखा था दो हज़ार, बोला हज़ार में बेचेंगे, तब भी उसको प्रॉफिट में है। अब आप क्या बोलेंगे यार दो हज़ार चश्मा हज़ार में, प्लस गोल्ड मेंबरशिप आया हुआ सामने, प्लस स्टाइलिश चश्मा, लेंस कार्ट का जो चश्मा का है स्टाइलिश, मार्केट में जो चश्मा मिलता है लेंस कार्ट, क्वालिटी में डिफरेंस है भाई, वो लोग काफ़ी मॉडिफाई तरीके चश्मा होता है ना आजकल, देखना बहुत जो फ्रेम वगैरह बहुत मैटर करता है चश्मा, ये चश्मा वाले लोग अच्छे समझ रहा है मेरा बात, फ्रेम बहुत मैटर करता है। मेरी मम्मी है ना बहुत फ्रेम, उनको कोई बोल देना आंटी आपका ये फ्रेम ठीक नहीं लग रहा है, वो अगला दिन चेंज, मतलब उनको क्या लगता है ना फ्रेम से शकल खराब हो जाता है। <laughs> तो फ्रेम फ्रेम वगैरह बहुत मैटर करता है। तो लेंस कार्ट वाले ने क्या किया, फ्रेम पे बहुत काम किया, उसका जो डिज़ाइन वाला फ्रेम है और मार्केट में जो फ्रेम मिलता है दोनों में अंतर है। वो लोग पता है क्या करते हैं, डिज़ाइन पे कॉपीराइट ले लेते हैं कि जैसा डिज़ाइन वो बनाएंगे दूसरा कोई अगर बनाएगा तो केस कर देंगे। बात समझ रहे हो कितने लेवल पे काम कर रहा है कि आपको अलग अलग डिज़ाइन कर रहा है। प्लस प्लस आपको लेंस कार्ट वाला क्या बोलता है, मेरे घर पे आप, आपको अपने घर पे डिलीवरी मिल जाए। आपने आप गए लेंस कार्ट, आपने आई टेस्ट कराया, सब कुछ था, मतलब कोई बात, अब आप घर जाइए, घर तक आपको डिलीवरी कर। कौन सा दुकानदार घर पे चश्मा का डिलीवरी करता नहीं करता था। प्लस लेंस कार्ट वाला क्या बोलता था, मेरा खुद का ऐप है, ऐप के थ्रू आप अपना कहते ना, ऐप के थ्रू क्या बोलते थे, अरे खुद से, हाँ फ्रेम चेक कर सकते खुद ना शकल पे खुद फ्रेम बन जाता है, क्या बोलते हैं उसको, एआई के थ्रू वो लोग करता था, आ, क्या नाम।
अरे बीच में एडवर्टीजमेंट लोग करता था कि तुम लोग अपना वहाँ पे शकल दिखाएगा ना, तो जिस भी चश्मा पे क्लिक करेगा तुम्हारे शकल में चश्मा दिख जाएगा और ऐसे ही आपको दिखेगा। तो आपको ना देख के लगेगा कौन सा चश्मा सूट कर रहा है, कौन सा सूट नहीं कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल तुमने एक ठो एक ठो पसंद किया, तुमको अच्छा लगा, नीचे लेगा बाई नाउ का ऑप्शन आ जाएगा, तो खरीद लो, पसंद आया तो खरीद लो। चश्मा ही बेचा अलग तरीके, ट्रेडिशनल तरीके से नहीं बेचा, अलग तरीके से बेचा। दैट इज द एंटरप्रेन्योर। यही तो एंटरप्रेन्योर है, डिसीजन तो लिया ना उसने। कहने का मतलब क्या है ना, एंटरप्रेन्योर क्या है, बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर बेसिक डिफरेंस क्या है, समझ में आया? एक बिजनेसमैन बेचारा ऐसे करके उठेगा, जो एंटरप्रेन्योर तगड़ा उठेगा क्योंकि उसको पता है पूरे इंडिया में धावा बोलना है, पूरे इंडिया में हंगामा मचाना है, समझ रहे हो? तो बड़े लेवल पे काम, मोटिवेटेड होता है, हाईली रिस्क, रिस्क तो ऐसा नहीं कैलकुलेटेड, मतलब पागलों तरह रिस्क, कैलकुलेटेड रिस्क लेता है, बट बिजनेसमैन के कंपेयर में ज़्यादा रिस्क लेता है। और उसको छोटे लेवल पर काम नहीं करना तो बड़े लेवल पे काम, पूरे इंडिया में उसको स्टोर खोलना, समझ रहे हो? तो एक एंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन में बेसिक डिफरेंस यहीं पे आ गया कि जो बिजनेसमैन होते हैं कम रिस्क टेकिंग होते हैं, एंटरप्रेन्योर ज़्यादा risk taking, businessman less motivated, entrepreneur high motivated, businessman less less क्या बोलते हैं मॉडिफिकेशन, क्या बोलते जिसको क्या हम लोग बोलते हैं इनोवेशन, तो लेस लेस इनोवेटिव। जो एंटरप्रेन्योर क्या होता है मोर इनोवेटिव, ठीक है। अच्छा, ज़्यादा प्रॉफिट कौन कमा, कमाता है, जो बड़े लेवल बिजनेस करेगा। तो एंटरप्रेन्योर का जो ओवरऑल एक्सपेंड एरिया है, मतलब बिजनेस का जो एरिया है वो ज़्यादा होगा, और बिजनेसमैन एक्सपेंड एरिया क्या होगा, कम होगा। तो अगर बिजनेसमैन याद करना है ना, तो अपने एरिया का मिठाई का दुकान को याद कर लेना, या कचौड़ी का दुकान <laughs> याद कर लेना, या बहुत पुरानी कोई दुकान होगा उसको याद कर लेना। सच बोलना, तुम्हारे एरिया में जो कोई मिठाई उठाई की दुकान होती है ना, सालों साल वैसे ही है, ज़्यादा कुछ खाली दिवाली ना आए तो कलर भी ना लगा दिवाली, हाँ बात है। मैं यहाँ पे मॉडिफिकेशन, यहाँ पे मॉडिफिकेशन की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे इनोवेशन की बात कर रहा हूँ, ज़्यादा इनोवेशन नहीं करता, समझ रहे हो? लेकिन यही लेंस कार्ट देख लो, काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव। तो एंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन का देखना डेफिनेशन सेम है, लेकिन बेसिक डिफरेंस समझ में आया? अरे बेसिक डिफरेंस समझ में आया? तो बेसिक डिफरेंस बस ये। तो आप बताओ बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर सेम है या अलग अलग है? अलग अलग, समझ रहा? अलग अलग। और दूसरी बात क्या होता है, लीडरशिप क्वालिटी लेवल पर काम नहीं करता, बड़े लेवल पर काम करता है, बहुत भयानक फ्लेक्सिबिलिटी क्वालिटी होती है, हाईली मोटिवेटेड, उसके अंदर ग्रुप ग्रुप को चलाने का औकात होता है, समझ रहे हो? उसके अंदर ना मतलब ये क्या बोलते हैं उसको, लोगों के साथ मिल करके ना, उनको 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 पता है मैं जितना ज़्यादा लोगों से मिलूंगा उतना ज़्यादा कैपिटल मिलेगा, समझ रहे हो? तो वो ग्रुपिज्म का बहुत बड़ा माहौल होता है। बिजनेसमैन भी नौ से बारह खोलेंगे, ज़्यादा कुछ बेसिक डिफरेंस दोनों में यही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन एंटरप्रेन्योरशिप। एक भाई एंटरप्रेन्योरशिप बुक में बहुत सारे आपको मैं रियल डेफिनेशन एंटरप्रेन्योरशिप क्या, दुनिया में जितनी भी दुनिया में जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप क्रिएट हुई है, every entrepreneur create with the problem. Entrepreneurship का सिंपल सा मतलब क्या, आपने प्रॉब्लम को कंसिडर किया, वो एक प्रॉब्लम है, आपने उस प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन निकाला, प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना, दैट इज एंटरप्रेन्योरशिप। आपने दुनिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन कौन? एलॉन मस्क। जब एलॉन मस्क रिचेस्ट पर्सन नहीं हुआ करता, एक प्रॉब्लम देखा, अगर अंतरिक्ष में कोई भी रॉकेट जाता है तो उस रॉकेट को दोबारा अगर लाओगे आप, आप यूज नहीं कर सकते। एक बार अगर रॉकेट लॉन्च हो गया तो आप दोबारा यूज, समस्या थी क्योंकि क्या होता, अंतरिक्ष में वाला रॉकेट गया तो रॉकेट जब अंतरिक्ष जाएगा तो पता है ना पार्ट पार्ट अलग होते हैं टाइम टू टाइम, तो अंतरिक्ष में कूड़ा करकट ज़्यादा हो रहा था और वही कूड़ा करकट बाद में अर्थ अर्थ पे गिरता, लोगों को प्रॉब्लम होती, अंतरिक्ष एटमॉस्फेयर हमारा गंदा हो रहा था। और प्लस एक बार अगर आप रॉकेट लॉन्च करते हैं बहुत पैसा लगता है, रॉकेट को बनाने में बहुत पैसा लगता है। तो उसको पता है कि एक बार मैंने रॉकेट बनाया वो कूड़ा करकट भी फैलाएगा, प्लस वो दोबारा यूज नहीं करेंगे, एट द टाइम रिसोर्सेज का इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है कि अगर एक चीज़ को आप बार बार यूज करो इस्तेमाल कम होगा। ये बहुत बड़ी समस्या थी, ना सिर्फ एलॉन मस्क के लिए समस्या थी, पूरे वर्ल्ड की समस्या थी यार रीयूजेबल रॉकेट बनाया जाए। तो एलॉन मस्क ने क्या देखा, एक प्रॉब्लम देखा, उसने क्या किया, उस प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन क्या निकाला, reusable rocket. Elon Musk Elon Musk की कंपनी रॉकेट बन, रीयूजेबल रॉकेट होता, एक बार अंतरिक्ष अंतरिक्ष में छोड़ा, दोबारा सेम रॉकेट, रीयूजेबल रॉकेट। अब बताओ प्रॉब्लम का सोल्यूशन लाया कि नहीं लाया? तो सुनो, उसकी कंपनी टेस्ला कार सुना, टेस्ला कार स्टार्टिंग में टेस्ला कार में देखो ना, ई जो इलेक्ट्रॉनिक कार आया उसका कॉन्सेप्ट लाने वाला वही कि पेट्रोल डीजल आए दिन उसके दाम बढ़े जा रहे हैं, दाम बढ़े जा रहे हैं, और पेट्रोल डीजल से निकल कार्बन डाइऑक्साइड हमारे इन्वायरमेंट खराब है। ये क्या किया, ऐसा कार बनाया तो बैटरी पे चले और उसका जगह जगह और प्लस उसका जो कार होता है ना कंप्यूटर चलती है, क्योंकि ड्राइवर को फाइंड करना भी बहुत बड़ा चैलेंज है। मतलब कोई बात नहीं, आपको ड्राइवर ही नहीं, वहाँ पे पूरा सिस्टम लगा है, ए आई ए आई बेस्ड कार है उसकी, मतलब जहाँ से मुड़ना वो ठीक मुड़ जाएगा, वैसा उसका कार है। तो उसने क्या किया, एक प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, ड्राइवर का प्रॉब्लम है, पेट्रोल डीजल का प्रॉब्लम है, बैटरी वाला कार बना दी, एआई वाला कार बना दी, bullet proof bullet proof car बना दिया। तो ये सब प्रॉब्लम क्या निकाला, सोल्यूशन निकाला। मैं एक एग्जांपल और दे रहा हूँ। तो आज देखो आज देखो एलोन मस्क दुनिया के बहुत बड़े एंटरप्रेन्योर। जब बात एंटरप्रेन्योर की होती है सबसे बड़े का नाम कौन?
एलोन मस्क सबसे बड़े क्या है, थोड़ा सा तुम लोग थोड़ा सा चार पाँच साल देखना, पेटीएम का क्यूआर कोड अलग होता था पहले, जानता था? पेटीएम का क्यूआर कोड अलग था, फोन पे का अलग था, सबका अलग था, जीपे का अलग था, अमेजन पे का अलग था, भीम का अलग था। वो छोटा भीम की बात नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल, ठीक है, उसका क्या है अलग था। सुन रहा, अब प्रॉब्लम क्या होता था, हम लोग दुकान पे गए, हमारे पास पेटीएम है और सामने वाला जीपे रखा है, तो हम बोले भैया करना, तो बोलता है जीपे कर दीजिए, है ही नहीं। अब उसके चक्कर में जीपे इंस्टॉल करना पड़ता था, ठीक है। तीसरा दुकान में गए, बोलता पेटीएम चाहिए, हम बोलते ठीक है मेरे पास तो फ़ोन पे है, अब उसके चक्कर में पेटीएम इंस्टॉल करो, बड़ी तकलीफ होती थी। और कोई भाई अगर आने वाला मिल गया तो अमेजन पे के रखे हैं, अमेजन पे तो पॉपुलर नहीं था उतना, आज भी उतना पॉपुलर नहीं है। अब अब गलती से तुमको अमेजन पे का बनाना पड़ेगा। कस्टमर बेचारा चार ठो क्यूआर कोड, मतलब जितना उसका चिप्स नहीं लटकता था उतना उसका क्यूआर कोड लटका हुआ है। कौन कौन कस्टमर आएगा, कैसा कैसा क्यूआर कोड का डिमांड करेगा। अपने भी बेचारे परेशान। पहले के मोबाइल में रैम वैम तो बहुत खतरनाक आता था, अभी के मोबाइल में तो रैम तो ठीक आता, पहले का फ़ोन में जो रैम आता था एकदम भयानक। अगर बहुत सारे तुम ऐप इंस्टॉल कर लोगे तो मोबाइल स्लो हो जाता था। अपने लोग भी चार पांच तो एप्लीकेशन यूज करते थे पेमेंट करने के लिए। ये बहुत बड़ी समस्या कि अलग अलग कस्टमर को अलग अलग क्यूआर कोड के लिए अलग अलग ऐप रखना पड़ता। भारत पे को ये प्रॉब्लम समझ में आई, भारत पे समझता है ना, भारत पे बोल के अश्विनी ग्रोवर, ठीक, उसको ये बात समझ में आई कि ये बहुत बड़ी क्या है समस्या है। ये प्रॉब्लम थी कि नहीं प्रॉब्लम थी, बोल भाई, बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कि कस्टमर बेचारा, दुकानदार परेशान, कस्टमर परेशान। अब दुकानदार भी क्या करता था, अब सुनो, दुकानदार चार ठो क्यूआर रखा है, चारों क्यूआर बेचारा एक एक वाले से करता था, प्रॉब्लम होती थी, चार ठो क्यूआर को चार बैंक से रख रहा था। अब वो भी परेशान, भैया किसमें पे किया, अच्छा इस वाले में पे किया, चेक करता था, बड़ा परेशान दुकानदार, तो सबसे ज़्यादा परेशान तो दुकानदार प्लस कस्टमर। भारत पे को ना ये जानना है, यूनिवर्सल क्यूआर कोड बनाया। ये जो टेक्नोलॉजी है पास है भारत पे के ने क्या किया, आरबीआई की मदद से एक यूनिवर्सल क्यूआर कोड बनाया। यूनिवर्सल क्यूआर कोड का मतलब तुम्हारे पास कोई भी एप्लीकेशन हो, देखना बैंक का खुद का क्यूआर कोड आता है, आता है ना हर एक बैंक का। तो मेरे पास भी अपना जहाँ पे मेरा अकाउंट है उसमें क्यूआर कोड दिया। तो अब यूनिवर्सल क्यूआर कोड में क्या हो गया ना, तुम्हारे पास अगर पेटीएम है और सामने वाले के पास फ़ोन पे है तब भी काम, अगर किसी के पास भीम का क्यूआर कोड है और मेरे पास अगर जीपे है तब भी काम करे। यूनिवर्सल क्यूआर कोड का मतलब क्या है, एक ऐसा क्यूआर कोड जो सारे एप्लीकेशन दुकानदार आज हम लोग भी एक ही एक क्यूआर कोड रखे यूनिवर्सल बोलकर, हमारे पास कोई भी ऐप रहे हम लोग पूछते नहीं, हम लोग डायरेक्ट बोलते कि स्कैन कर लो, कि मुझे पता है कोई भी तुम्हारे पास ऐप रहे सब में काम करे। इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लाया कि नहीं लाया? तो जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप दुनिया में चालू हुई वो एक प्रॉब्लम को कंसिडर किया और उस प्रॉब्लम क्या निकाला एक। दुनिया में जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप चालू, चाहे भारत पे लेंस कार्ट, लेंस कार्ट मैंने एलन मस्क का एग्जांपल दिया। और सुनो तुम, आपने उबेर ओला का नाम सुना? दुनिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी टैक्सी माफिया। टैक्सी माफिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी, पता है। आज अगर आप अपना बचपना याद करो, अगर कहीं पे भी जाते थे टैक्सी वाला उल्टा पुल्टा भाड़ा मांगता था, गलती से अगर बारिश हो गया या रात हो गई तो भाड़ा डबल कर देता था। पापा भी परेशान, बहुत परेशान, और टैक्सी जल्दी मिलता भी नहीं था। तो इतनी बड़ी समस्या थी। ये समस्या सिर्फ इंडिया में नहीं थी, पूरे वर्ल्ड में थी। यूएस में उबेर बोल के एक कंपनी है, उसने देखा ये बहुत बड़ी समस्या है। और प्लस आज के टाइम पे क्या, अगर मान लो मैं अपनी सिस्टर को टैक्सी में भेज रहा हूँ, मुझे तो नहीं पता ड्राइवर का इसका ना तो नंबर पता, ना तो उसका मोबाइल नंबर पता, ना उसके गाड़ी का नंबर पता, किस रूट से मेरी सिस्टर लेके जा रहा है ये भी नहीं पता। और आज के टाइम पे भाई भरोसा है किसी पे? सेफ्टी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम था कि अगर कोई फीमेल, कोई अगर फीमेल टैक्सी में अकेले जा रही है तो लोग मतलब भेजने से डरते थे। तो उबेर को ये प्रॉब्लम समझ में आई यूएस में कि भाई सेफ्टी, फीमेल सेफ्टी बहुत बड़ी कंसर्न है कि फीमेल फीमेल लोग बेचारी अकेले टैक्सी टैक्सी कर नहीं सकती, बिकॉज ड्राइवर कौन सा रूट से ले जाएगा, क्योंकि भाई सबको तो आइडिया नहीं पता ना, तो ड्राइवर किस रूट से लेके जाएगा, और जो ड्राइवर लेके जा रहा है उसका नंबर क्या है, उसका गाड़ी का नंबर क्या है, उसका ओवरऑल डिटेल क्या है, उसका एज क्या है, कुछ तो नहीं पता उसके बारे में। और प्लस भाड़ा का तो अलग ही हिसाब है, थोड़ा सा बारिश हो गया भाड़ा डबल, थोड़ा सा रात हो गया भाड़ा डबल, समझ रहे हो मेरा बात? ये समस्या थी टैक्सी माफिया का, उसके लिए उन्होंने एक ऐप बनाया उबेर, जो तुम लोग ऐप यूज करते हो, उस ऐप में ना सारा का सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, कहाँ जाना है तुमको भाड़ा दिखा देगा, कहाँ जाना है तुमको भाड़ा दिखा देगा, प्लस जो तुम्हारा ड्राइवर है उसका पूरा डिटेल दे देगा, नाम, नंबर, कितना ड्राइव, कितना होता है ना, स्टार और स्टार भी दिख देगा और दिखता गाड़ी का नंबर आ जाएगा, प्लस जिस रूट से आप जाओगे देखिएगा वो रूट भी दिखाता रहता है। अब फॉर एग्जांपल मेरी सिस्टर अगर कहीं पे जा रही है, ड्राइवर से भेजा, अब ड्राइवर का नंबर मेरे को पता है, गाड़ी का नंबर मेरे को पता है, किस रूट से वो लेके जा रहा है वो भी मेरे, सेफ्टी का कंसर्न अब रहा कि ख़त्म हो गया, कल को कोई दिक्कत होगा सारा डिटेल तो मेरे पास है ना, देख लेंगे। ये बहुत बड़ी समस्या थी, समस्या को ख़त्म किया कि नहीं? उबेर देखो दुनिया राज कर रहा है, उबेर का ही तो कॉन्सेप्ट ओला आया ना इंडिया में चोरी करके। तो आप एक चीज़ देखो लो, दुनिया में जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप क्रिएट हुई है उन्होंने क्या एक प्रॉब्लम देखा और उस प्रॉब्लम क्या निकाला, एक सॉल्यूशन।
यही एंटरप्रेन्योरशिप है। आप, आपको भी कल को कोई एक बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपको भी कोई ना कोई सोसाइटी की प्रॉब्लम देखना पड़ेगा। अगर आप सोसाइटी की प्रॉब्लम को देखें, याद रखना जितनी बड़ी प्रॉब्लम उतना भयानक तुम्हारा बिजनेस होने वाला है। क्योंकि ये जो टैक्सी माफिया का प्रॉब्लम था ये किसी एक देश का था या सारे देश का था? पर कितनी बड़ी लेंस कार्ट देखो कितनी बड़ी कंपनी, क्योंकि सबको मॉडिफाई चश्मा चाहिए था। भारत पे देखो ये पूरे इंडिया का प्रॉब्लम था, है ना, क्यूआर कोड वाला। भारत पे देख लो पूरे इंडिया में छा गया। अब तो पता पूरे वर्ल्ड में इसकी टेक्नोलॉजी का डिमांड हो गया। यूरोप वगैरह में भी क्यूआर कोड चल रहा है अपना। तो आप देखो ना, एक मैंने बता रहा हूँ, अगर आपको मिलियन मिलियन सुना, मिलियन बिलियन सुना ना, मिलियनरी मिलियनरी, अगर आपको लाख लखपति बनना है तो आप लाखों लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व, आपको करोड़पति बनना है तो करोड़ लोग की प्रॉब्लम सॉल्व। यही कॉन्सेप्ट है। जितना बड़ी प्रॉब्लम उतनी बड़ी एंटरप्रेन्योरशिप। रीयूजेबल रॉकेट बहुत बड़ा प्रॉब्लम था हर एक देश के लिए। एलोन मस्क सब पता है, एलोन मस्क सब बोलते हैं भाई टेक्नोलॉजी देते, दे देंगे पैसे, बड़ी प्रॉब्लम। अच्छा सुनो, शादी डॉट कॉम में सुना, बड़ी प्रॉब्लम थी <laughs> बड़ी प्रॉब्लम थी, वर मिल, वर वधु मिलते नहीं थे। अब तो सब मोबाइल में वर वधु घूम रहे हैं। जोमेटो देख लो, जोमेटो देख लो। अब तुम मान लो तुम्हारे घर में मेहमान आ गया, सुनो तुम्हारे घर में मेहमान, अब मान लो तुम लोग बोला सर भूख लगा कुछ खिलाइए, क्या करें क्लास छोड़कर तुम्हारे लिए कुछ लेने जाएंगे या बैठे बैठे क्या मंगा देंगे, जोमेटो स्विगी। ये प्रॉब्लम थी ना तुम्हारे घर पे भी। फॉर एग्जाम्पल कोई आ गया, सुनो तुम्हारे घर पे कोई आ गया, अब तुमको तुम लोग तो ऐसी आलसी है, कोई अगर बोलेगा खाना बना दो, कौन खाना बनाएगा, है बस ऊपर से ऊपर से मेरी बहन है, पता क्या बोलती है, बना भी देंगे तो बुराई करके जाएगा। <laughs> तो लड़की लोगों का प्रॉब्लम यही है, बना तो देंगे बुराई कर देगा, छोड़ो भाई इससे अच्छा कहाँ से मंगा लेते हैं, बुराई करेगा तो उसको बुराई थोड़ी लगे। <laughs> सही बात है, घर पे अगर कोई मेहमान आ गया और अचानक से तुमको खाना कोई खाना ऑफर करना रहे, भाई आधा घंटा में तुम क्या खाना बनाओगे, सब्जी काटने में लग जाएगा तुम्हारा पंद्रह बीस मिनट, समझ रहे हो। तो कहने मतलब क्या, इतनी बड़ी समस्या थी भाई, प्लस आलसी लोग, इनसे उतरना पड़ेगा, ये उतरना बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। <laughs> लोग झोला फेंकेंगे नीचे, भैया रस्सी से उठा के, इतना मतलब गंदा लगता है मेरे को देखने में, मैं चार तला नीचे आने भैया फेंक रहे नीचे फेंक देना उसमें। आलसी का आलसी का एग्जाम्पल, हम तो कितने लोग को वीडियो बना के बोला पोस्ट करेंगे, आलसी का एग्जाम्पल है भाई, नीचे आकर उतर जा नीचे, झोला फेंकेगा, खींचेगा रस्सी से, लग रहा है कुआं से पानी निकल रहा है। <laughs> तो जोमेटो वाले ने क्या किया, देखो प्रॉब्लम सॉल्व किया कि नहीं सॉल्व किया। जोमेटो स्विगी ना, कि अगर आपको इंस्टेंट फूड चाहिए, जहां से भी फूड मंगाना आपको, आप घर पे मंगा।
ये प्रॉब्लम थी कि लोग आज के टाइम पे देखो, आज के टाइम पे लोगों की जो लाइफ स्टाइल सेडेंट्री है, लोग उतना एक्टिव नहीं है, सबको पिज़्ज़ा पुज़्ज़ा ज़्यादा खाना है, सबको मतलब घर का खाना कम पसंद है, बाहर का खाना ज़्यादा पसंद है, और प्लस सबको कन्वीनियंस चाहिए, रात को दो बजे खाना है। अरे सुना, ग्रुप ग्रुप अगर आया हुआ है भाई चला पिज़्ज़ा मंगाते हैं, तो अब अब नॉर्मली क्या होता था पहले के टाइम पे, जब पिज़्ज़ा जब ये सब ऐप नहीं था, किसी ना किसी को जाना पड़ता था। अब मान लो पाँच का ग्रुप है, दो लोग बेचारा चला गया, तीन लोग आपस में देख रहे हैं तेरा क्या है तेरा क्या है, फिर दूसरा आएगा फिर बताएगा, तो क्या ग्रुपिज्म में मज़ा नहीं आता था। अब क्या ऑर्डर कर दिया, मस्ती कर रहे, बाद में आ गया, गलती से तीस मिनट के बाद आएगा तो फाइन ले लेंगे अलग से। तो ये सब जो प्रॉब्लम थी ना कि लोगों का लाइफ स्टाइल, लोग बहुत ज़्यादा इंगेज है वर्क में, तो अब एक्स्ट्रा टाइम ही लोगों के पास नहीं, जब डिमांड है खाने का, समझ रहे हो। ब्लिंकिट, ब्लिंकिट में देखो ना, ब्लिंकिट समझते हैं, ब्लिंकिट का कॉन्सेप्ट पता है क्या है? अरे आंख हम लोग का ब्लिंक करता है ना तो बोलता है तुम लोग पलक झपाओगे आ जाएगा। <laughs> ये कॉन्सेप्ट है, देखना दस मिनट में घर पे ऑर्डर, ये प्रॉब्लम थी। अब सुनो, अचानक से घर पे खाना, उसका एडवर्टीजमेंट भी सेम ही है कि कोई दाढ़ी बना रहा है, प्लेट खत्म हो गया या सेव खत्म हो गया, तो ब्लिंकिट ऑर्डर करेगा तुरंत आ जाएगा। यही तो कॉन्सेप्ट दिखाता है वो लोग, ऐसे ही। अब अब मान लो तुम लोग फॉर एग्जाम्पल क्लास करने आया, मम्मी बोलती है घर में आलू खत्म हो गया, नमक खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, तुम तुम लोग क्या बोलता टेंशन ना लो, ब्लिंकिट है, यहीं से क्लास करते करते भिजवा दिया। तो बहुत बड़ी समस्या थी कि अगर आप अगर घर, जैसे मैं घर का अकेला हूँ, मतलब मेरी जो मेरी जो सिस्टर है वो भाई निकलने निकलने वाला हिसाब नहीं है, ज़्यादा निकलती निकलती नहीं, ऐसा नहीं कि मना किया गया, ऐसा नहीं, वो निकलती तो हम लोग खुश होते हैं <laughs> निकलती ही नहीं है तो पता नहीं उसका नेचर ही क्या है, पता नहीं है। अब जो करना मुझे ही करना है, जो करना मुझे। अब मेरा इतना हेक्टिक शेड्यूल होता है, मेरे पास टाइम नहीं होता। अभी रिसेंटली तुम्हारे क्लास के पहले अगर फ़ोन आ गया घर पे कि पता चला कुछ अंकल अंकल आए हैं, बाबू अंकल आए हैं, बोले जोमेटो है, हम खाना जो भी मंगाना था सब भिजवा दिया, प्रॉब्लम सॉल्व हुआ नहीं सॉल्व हुआ। वो जितनी भी एंटरप्रेन्योरशिप चालू हुई ना, वो कहाँ से चालू हुई है? प्रॉब्लम से। उन्होंने एक प्रॉब्लम देखा और प्रॉब्लम क्या निकाला, सोल्यूशन। सोल्यूशन मतलब प्रॉब्लम से रिलेटेड क्या खड़ा किया, बिजनेस खड़ा किया। प्रॉब्लम से रिलेटेड क्या खड़ा किया, बिजनेस। इसी को बोलते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप क्या है? यही है कि प्रॉब्लम देखना, सुनो, प्रॉब्लम देखना, प्रॉब्लम का एक बढ़िया सा सुंदर सा सोल्यूशन निकालना, दैट इज द एंटरप्रेन्योरशिप. और जिसने प्रॉब्लम देखा और सोल्यूशन निकाला उस पर्सन को क्या बोलेंगे? जिस अच्छा जिस पर्सन ने प्रॉब्लम को कंसीडर किया, सोल्यूशन निकाला, उस पर्सन का नाम क्या होगा? एंटरप्रेन्योर। क्या नाम होगा? एंटरप्रेन्योर। इसका मतलब एंटरप्रेन्योर कौन है भाई? एक पर्सन है। एंटरप्रेन्योर कौन है? एंटरप्रेन्योर कौन है? एक पर्सन। और एंटरप्रेन्योरशिप क्या है? एक प्रोसेस। क्या है? एक प्रोसेस। सर इसका मतलब क्या है? ध्यान समझना। प्रोसेस का मतलब क्या हो गया? प्रोसेस का मतलब यहाँ पे क्या हो गया? ध्यान समझना, सुनो, वाह, क्या? हाँ, एंटरप्रेन्योरशिप क्या हमारा एक प्रोसेस, प्रोसेस, प्रोसेस का मतलब प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, दैट इज द प्रोसेस। उस प्रॉब्लम के बारे में चिंतन करना, कैसे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, डिस्कस करना, उसका इफ एंड बट मतलब साइड में सोचना कि इसका सोल्यूशन ये हो सकता है, वो हो सकता है, ये हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, प्रॉब्लम को देखकर आपको आइडिया मिला, उस आइडिया पर आपने वर्क किया। अब जैसे आपको लगा कि भाई इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मेरे को करोड़ों रुपए का चाहिए, आप क्या करोगे, करोड़ों रुपए का इंतजाम करोगे, दैट इज द प्रोसेस। फिर आप अपना बिजनेस खड़ा करोगे, के लिए लैंड, लेबर, कैपिटल लेकर आओगे, दैट इज द प्रोसेस। प्लस बिजनेस जो खड़ा हो गया तो मार्केट में लाना भी तो है, मार्केटिंग भी तो करना है, वो भी तो प्रोसेस, वो भी तो प्रोसेस है। तो प्रोसेस का मतलब क्या है, प्रॉब्लम को देखना, आइडिया को जनरेट करना, आइडिया पे काम करना, उससे बिजनेस को खड़ा करना, मार्केटिंग करना, कस्टमर को जोड़ना, प्रॉफिट कमाना, बिजनेस को लंबे समय तक ले जाना, इसी पूरे प्रोसेस का नाम क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप। जो पर्सन ये सब काम कर रहा है उस पर्सन का नाम क्या है, क्लियर हुआ? एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, एक प्रोसेस है, और एंटरप्रेन्योर क्या है, एक पर्सन। अच्छा, जो बिजनेस बन करके खड़ा उतरा, जोमेटो, लेंसकार्ट, बिजनेस को हम लोग बोलते हैं इंटरप्राइज। तीन वर्ड मैंने आपको सिखा दिया। जो बिजनेस बनकर खड़ा हो, जो बिजनेस बन करके खड़ा हुआ, उस बिजनेस का नाम क्या है, तो बिजनेस का नाम क्या है, इंटरप्राइज या एंटरप्राइज। बिजनेस का नाम क्या है, एंटरप्राइज। इस पूरे प्रोसेस का नाम क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप। और पर्सन का नाम क्या है, तीन वर्ड पे कमांड आया। एंटरप्रेन्योर कौन है, पर्सन। ये जो सारा कांड कर रहे हैं <laughs> ये पर्सन। ये पूरा प्रोसेस क्या है, एंटरप्रेन्योरशिप। जो बिजनेस बन करके खड़ा है, जो पब्लिक को दिख रहा है, उस बिजनेस का नाम क्या है, है ना। तो आप ना फटाफट लिख लो, ये हो गया बिजनेस, फटाफट नोट डाउन करो। हमारे कॉलेज में इतना थोड़ी एग्जाम्पल देकर समझाएगा, <laughs> टेंशन ना लो, पूरा समझा देंगे, एक एक वर्ड समझा देंगे तुम। आप बताओ, ये फेसबुक, व्हाट्सअप, समस्या तो नहीं फेसबुक वाला में? बचपन का दोस्त कहाँ रहता पता नहीं, फेसबुक में जुड़े हुए हैं, बातचीत हो रही है। सबसे बड़ा वो टिकटॉक, इंस्टाग्राम रील, ये कौन सी प्रॉब्लम थी हमको समझ में नहीं आया। <laughs> बोले क्लियर है? अरे लाइव में कोई जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है? काजल, मनीषा, कॉन्सेप्ट क्लियर है भाई? सॉरी, कॉन्सेप्ट क्लियर है? बोलिए काजल, मनीषा।
Yes sir.
दीदी बोले चलो गुस्सा मत होना। आ जाओ। एंटरप्रेन्योर क्या हो रहा था देखो, एंटरप्रेन्योर इज सम, मैंने मार्क कर दिया है बस मैं, entrepreneur is someone who start their own business, जो अपना खुद का बिजनेस चालू करता है। He take a risk, create something new. मैंने क्या बोला, नया करेगा, बाप दादा बनाया बिजनेस नहीं, कुछ नया हटके, कुछ नया कर। चश, देखो चश्मा ही बेच रहा है पर नए तरीके से बेच रहा है, चाय बेच रहा है नए तरीके से, समझ रहे हो, कुछ नया किया। अब चाहे अच्छा वो नया या तो गुड्स हो सकता है या तो with the hope of making profit. भाई ऑब्वियसली ये सब क्यों कर रहे हैं, प्रॉफिट कमाने। अब देखो एन एंटरप्रेन्योर is a person का दूसरा डेफिनेशन, ये पहला डेफिनेशन था समझा, ये दूसरा definition. An entrepreneur is a person who identify the opportunity. हाँ, उस, उसने क्या किया, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किया, समझा ना, प्रॉब्लम क्या किया, आइडेंटिफाई किया। टेक अ कैलकुलेटेड रिस्क, का रिस्क कैसा है, पागलों की तरह कैलकुलेटेड, कैलकुलेटेड रिस्क है। And organise the resources to create a venture, मतलब बिजनेस। उसने क्या किया, सारे रिसोर्सेस को ऑर्गेनाइज किया और एक क्या खड़ा किया, सारे रिसोर्सेस को इकट्ठा किया, उससे क्या खड़ा किया, बिजनेस। और इम्प्रूव एग्जिस्टिंग वंस। अब ये इम्प्रूव एग्जिस्टिंग वंस का मतलब क्या होता है, सुनो, मान लो ये बोतल है, सुनो ध्यान सुनो, ये बोतल है, अब ये नॉर्मल बोतल है, लेकिन अगर सेम बोतल को मैं एक मॉडिफाई कर दूं, ये भी एक, ये भी एक इनोवेशन। एग्जांपल करो, आप देखिएगा आजकल के बोतल में टेम्परेचर हो, नॉर्मल बोतल में टेम्परेचर हो। आप देखिएगा पहले का बोतल में नॉर्मली पानी बहुत जल्दी गर्म या ठंडा वाला इशू होता। अभी आजकल जो देखा मिल्टन का आता है ना, मिल्टन का नया नया कॉन्सेप्ट निकला था कि मिल्टन जब आया था ना भाई, पानी डाल दोगे ठंडा का ठंडा, गर्म का गर्म, बहुत बिका था। तो उसने क्या किया, बोतल में क्या किया, मॉडिफाई कर दिया, तो बोतल को उसने नए तरीके में बना दिया। इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इम्प्रूव एग्जिस्टिंग वन। किसी, किसी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को आपने नया कर दिया, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को आपने क्या किया, नया। अच्छा ये सब क्यों कर रहे हो, क्या करने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए, and making the positive impact on society. Society में इसका इंपैक्ट क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है। ये हो गया एंटरप्रेन्योर। तो एंटरप्रेन्योर क्या है, एक पर्सन है। एंटरप्रेन्योर क्या है, एक पर्सन। बोलो यह डेफिनेशन क्लियर है, याद हो जाएगा तो क्या वो टफ लग रहा है क्या? ये तो तुम लोग समझ के भी तो लिख सकता है, जरूरी क्या है वर्ड टू वर्ड लिखना भाई। ईडी में word to word, ED, PM, economics सब में किसी को वर्ड टू वर्ड नहीं लिखना, कॉन्सेप्ट समझना है और अपना टूटा फूटा अंग्रेजी चलेगा, वी आर इंडियन चलेगा, टूटा फूटा इंग्लिश सब चलेगा, ठीक है। अच्छा, इसका फीचर्स देख लो, ठीक है, कैसा उसके अंदर क्या इनोवेशन, मतलब वो जो सोचता है काफ़ी हट के सोचता है, वो जो भी बिजनेस करता है उसमें क्या आता है इनोवेशन। इनोवेशन होता है ना, कुछ नया लेकर आ रहा है, वो क्रिएटिव लेकर आ रहा है, इनोवेटिव है। दूसरा रिस्क टेकिंग, मैंने क्या बोला, बिजनेसमैन के कंपेयर में एंटरप्रेन्योर ज़्यादा रिस्क लेता है। अच्छा, उसके अंदर क्या लीडरशिप क्वालिटी है, क्योंकि उसको बड़े लेवल पर काम करना है, ये लीडरशिप क्वालिटी बहुत मैटर करता है। अगर आपको बड़े लेवल पे काम करना है तो आपको सबको लेके साथ में चलना पड़ेगा। प्लस विजनरी, जो आशावादी हो, जो दूर तक देख सकता है, तो जो दूर तक देख सकता है कि मेरा बिजनेस आज यहाँ है, बट अगर मैं काम करूँगा और टाइम टू टाइम डिसीजन लूँगा तो वो बिजनेस आज नहीं कल तो मार्केट तो फोड़ेगा, समझ रहे हो ना। जो विजनरी है, जो दूरदर्शी है, जो देख सकता है कि मेरा बिजनेस, आपको पता है एलोन मस्क इतना बड़ा विजनरी, तो आप इंटरव्यू देखिए, वो पता है क्या बोलते हैं, अच्छा अपने को कल क्या करना है पता नहीं, इसी तरह आज दिन गुजर जाए बड़ी बात है। एलोन मस्क तो पता है तुम बड़ा पागल आदमी, अभी क्या 2024 चल रहा है ना, तो पता है 2036 में क्या करना वो भी पता है। 2036 में 1 जनवरी को तो किससे मीटिंग करना है, उसको कौन सा काम करना है, वो भी इतना बड़ा विजनरी। मतलब वो पता है क्या बोलता है, वो बोलता है जो काम आपको 10 साल में करना है ना उसको आप एक लिस्ट बनाओ, जो काम 10 साल में करना है उसका एक लिस्ट बनाओ और उसको एक साल में करने की कोशिश, और अगर उसका तुम 50% भी अचीव कर लिया, 10 साल का काम 50%, तब भी तुम दुनिया से क्या निकल गए, वर्ल्ड का नंबर। इतना बड़ा विजनरी है, वो दूरदर्शी है, आगे 5 साल के बाद क्या होने वाला उसको ठीक पता है। आज, आज कम, आज हम लोग माइक्रोसॉफ्ट यूज करते हैं, विंडोज यूज करते हैं, कितनी बड़ी कंपनी, उन्होंने उस वक्त बैठ करके सोचा होगा ना कि आज कंप्यूटर का बोलबाला नहीं है, एक टाइम आएगा कंप्यूटर का बोलबाला। यूट्यूब, यूट्यूब में देखना बहुत सारे, बहुत सारे जो क्रिएटर है, जो, जो स्टार्टिंग में यूट्यूब पे अकाउंट खोले थे, देखना उनका बहुत कम मिलियन था, क-, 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 काफ़ी कम सब्सक्राइबर था, लेकिन उनको पता था। जो बड़े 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 जो आज देखो ना, लोग नाम सुना होगा, किसी का च-, 25 मिलियन है, का इसका इतना इतना, बड़े बड़े जो यूट्यूबर है बन गए। या जब वो यूट्यूब चालू किए होंगे 2010 में या 9 में या 12 में, तब सोचे होंगे ना कि आज इसका बोलबाला नहीं, एक टाइम तो आएगा ना, गलती से।
अंबानी बाबा आ गए जियो लेकर के। यूट्यूब का जो क्रेज बढ़ा कब? जब इंटरनेट फ्री मिला। नहीं तो पहले तो वन जी बी मिलता था, वन जी बी डेढ़ सौ रुपया में, दो सौ रुपया। एयरटेल तो साढ़े तीन सौ में बेचता था। एयरटेल का वन जी बी किडनी बेच के लेना पड़ता, इतना महंगा होता था, समझ रहे हैं? तो वो लोग उस वक्त सोचे थे, आज देखो क्रेज क्या है, ठीक है। तो वो क्या है, विजनरी है। एडाप्टेबिलिटी, एडाप्टेबिलिटी का मतलब क्या, जैसा सिचुएशन होगा खुद को उसके हिसाब से ढाल लेना, दैट इज द एडाप्टेबिलिटी। अगर एंटरप्रेन्योर को लग रहा है कि नहीं भाई अपने को तो रात दिन मेहनत करना, बिकॉज नहीं करेंगे तो अपना बिजनेस डूब जाएगा, रात दिन मेहनत करना, सिचुएशन के हिसाब से खुद को क्या करेगा, एडजस्ट करेगा। ये सब क्या उसके अंदर एक फीचर्स क्या, नेटवर्किंग। वो नेटवर्किंग बिलीव करता है, जिससे भी मिलता है उससे जुड़ते जाएगा, जुड़ते जाएगा। तो उसको पता है सबसे जुड़ेंगे कभी ना कभी तो दोस्ती काम आएगी। नेटवर्किंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ये सब क्या है, कुछ इसके फीचर्स है। पहला फीचर्स क्या है, बस खाली टॉपिक को याद रखना, अपने लैंग्वेज बनाना है। पहला फीचर्स क्या है, इनोवेशन। वो जो बिजनेस लाता है दूसरों से हट के अलग, उसका बिजनेस, उसका जो बिजनेस है किसी से मैच नहीं करता। दूसरा रिस्क टेकिंग, रिस्क लेता है लेकिन कैलकुलेटेड, बट याद रखना बिजनेसमैन के कंपेयर में ज़्यादा रिस्क लेता है। उसके बाद लीडरशिप क्वालिटी, उसके बाद विजनरी, एडेप्टेबिलिटी, परसिस्टेंट मतलब पेशेंस। आज बिजनेस काम नहीं कर रहा है बट आने वाले वक्त में बिजनेस काम कर, पेशेंस बहुत मैटर होता है ना, किसी किसी बिजनेस में पेशेंस तो बहुत मैटर करता है। परसिस्टेंस, कंटिन्यू काम करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, लास्ट में क्या होता है, नेटवर्किंग। अच्छा, क्या वो पैशनेट होता है, अपने काम के प्रति पैशनेट होता है ना, बिकॉज उसको बड़े लेवल पर काम करना, वो दिन भर उसके बारे में सोचते रहते हैं। दीज आर द फीचर्स. तो तुमको ना एंटरप्रेन्योर का अगर फीचर्स याद करना रहे, भगवान राम को याद कर लेना। भगवान राम का क्या क्या फीचर्स हो सकते हैं। तो पहला फीचर्स क्या है बोलो तो बिना देखे, पहला इनोवेशन, फिर विजनरी हो गया, परसिस्टेंस हो गया, एडेप्टेबिलिटी हो गया, लीडरशिप हो गया, हार्ड वर्किंग हो गया, पैशनेट हो गया, भगवान राम। <laughs> अच्छा, अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफिकेशन, तो ये अच्छा फंक्शंस सुनो, फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योर, देखना फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योर और फीचर्स ऑलमोस्ट सेम ही है। पहला अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफिकेशन, अच्छा प्रॉब्लम का आइडेंटिफिकेशन कौन करेगा, एंटरप्रेन्योर। अरे प्रॉब्लम का आइडेंटिफिकेशन कौन करेगा, एंटरप्रेन्योर। अच्छा इनोवेशन कौन लाएगा, एंटरप्रेन्योर। रिस्क टेकिंग कौन लेगा, एंटरप्रेन्योर। जो भी लैंड लेबर आया उसको मैनेज कौन करेगा, एंटरप्रेन्योर। डिसीजन कौन लेगा, फीचर्स ही तो आ गया। तो एंटरप्रेन्योर का जो फीचर्स है और जो फंक्शंस है ऑलमोस्ट क्या है, सेम। आराम से अपना कॉपी है, पड़ोसी कॉपी थोड़ी। <laughs> ठीक है।
अगर अगर फाइव मार्क्स का रहेगा एटलीस्ट सिक्स। मैंने क्या बोला, एंटरप्रेन्योर के बारे में सुना, भगवान राम को याद करना, भगवान राम कितने अच्छे थे, अब याद करते रहना, याद करते रहना। अब एक बार मैं तुमको एंटरप्रेन्योरशिप का डेफिनेशन पढ़ा दूं, अरे एंटरप्रेन्योरशिप का डेफिनेशन पढ़ा दूं एक बार, चलो अब उसका डेफिनेशन पढ़ना। देखो अब डेफिनेशन सुनो, सुनो, entrepreneurship is the process, hello, entrepreneurship is the process, किसका प्रोसेस? आइडेंटिफाई, प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, creating and pursuing the opportunity, जो भी प्रॉब्लम दिखा है ना, प्रॉब्लम मीन्स अपॉर्चुनिटी, अगर कोई प्रॉब्लम है तभी तो आप काम करोगे। तो क्या बोल रहा है, entrepreneurship is the process of identifying, problem को आइडेंटिफाई करना, प्रॉब्लम के अंदर अपॉर्चुनिटी को देखना, परसुइंग अपॉर्चुनिटी समझते हो ना, प्रॉब्लम के अंदर अपॉर्चुनिटी को देखना। ये नहीं है कि प्रॉब्लम देख करके रो रहा है, ये नहीं कि प्रॉब्लम आ गया तो रो रहा है, ऐसा नहीं, प्रॉब्लम के अंदर अपॉर्चुनिटी को देखना। राजन सुन, थोड़ा टाइम निकाल के इसको ठीक, बार बार वो वाइट वाइट फिर भी आ रहा भाई, ठीक करो ना, क्लास है क्या? सुनो, पहला क्या, entrepreneurship is the process of identifying, creating and pursuing the opportunity. पता ना, अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना बहुत बड़ी बात होती है। हमारे घर पे सक्सेस, उनको प्रॉब्लम देखना पड़ेगा, प्रॉब्लम देख करके अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। देखो एक, एक कहावत सही है, घर से निकल तभी समझ आएगा दुनिया। तो अगर लाइफ में कुछ बुरा हो रहा है तो अच्छी बात है, बिकॉज उस बुरे में ही कुछ अच्छा ही मिलेगी। तो प्रॉब्लम क्या करना, वो जो एंटरप्रेन्योरशिप है ना, वो एक ऐसा प्रोसेस है जो अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करता है, जो अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई करता है, क्रिएट करता है। एंड अच्छा, ये सब क्यों कर रहा है, हेलो, ये सब क्यों कर रहा है? टू स्टार्ट, अरे प्रॉब्लम को देखा, प्रॉब्लम के अंदर अपॉर्चुनिटी मिली, अपॉर्चुनिटी से क्या खड़ा कर रहा है? बिजनेस। क्या बोला? To start a business. Problem को देखकर, फॉर एग्जाम्पल बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, सबका अलग अलग क्यूआर कोड है, ये प्रॉब्लम थी, सबका अलग अलग क्यूआर कोड है, ये प्रॉब्लम थी। मैं इस प्रॉब्लम को देख करके एक अपॉर्चुनिटी देखा, अपॉर्चुनिटी क्या, अगर मैं एक यूनिवर्सल क्यूआर कोड बना दूं सबकी प्रॉब्लम खत्म, दिस इज द अपॉर्चुनिटी। अब उसने क्या किया, इस अपॉर्चुनिटी को देख करके एक बिजनेस खड़ा किया, बिजनेस खड़ा करके आज देखो कितना कमा रहे हैं।
तो वही चीज़ यहाँ पे बोल रहा है कि प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना प्लस उस प्रॉब्लम से अपॉर्चुनिटी को क्रिएट करना या अपॉर्चुनिटी को देखना और उस उस अपॉर्चुनिटी से बिजनेस को खड़ा करना, इस पूरे प्रोसेस का नाम क्या है? एंटरप्रेन्योरशिप। तो एंटरप्रेन्योरशिप क्या है? एक प्रोसेस है। प्रोसेस किस चीज़ का प्रोसेस? प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई। तुम्हारे लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम हो, तुमको दिख ही नहीं रहा, दिखने के लिए भाई, दिखने के लिए तुम लोगों को स्टेबिलिटी तो चाहिए। तुम लोग तो बिजी है, सुबह से गुड मॉर्निंग का मैसेज नहीं आया, तो यहाँ पे बिजी है, समझ रहे हैं? तो प्रॉब्लम को देखना भी अपने आप में एक, अपने आप में मतलब चैलेंज है। तो प्रॉब्लम को देखना is one of the process, opportunity को आइडेंटिफाई करना इज अनदर प्रोसेस, अपॉर्चुनिटी से, अपॉर्चुनिटी से कौन सा बिजनेस खड़ा हो सकता है इज अनदर प्रोसेस, और उस अपॉर्चुनिटी पे बिजनेस को खड़ा कर देना, रिस्क ले लेना अनदर प्रोसेस। पूरे प्रोसेस को एंटरप्रेन्योरशिप क्या पर्सन या प्रोसेस है? प्रोसेस। प्रोसेस किस चीज़ का? मेन चीज चार चीज़ का प्रोसेस। पहला it is the process identification, फिर क्या है? Creating and pursuing the opportunity to start a. अब इसमें वही ज्ञान दे रहा है कि इसके अंदर रिस्क है जिसका पता ही नहीं था, ठीक है, इसके अंदर इनोवेटिव है, <laughs> बस ज्ञान दे रहा है आपको ना बिजनेस खड़ा करने के लिए लैंड लेबर कैपिटल लगाना पड़ेगा and assuming responsibility for the outcome, मतलब जो भी रिजल्ट आएगा उसकी जिम्मेदारी लेना। ज्ञान दे रहा बैठ कर, लगता हम लोग को पता ही नहीं, तब तो पता है। तो अभी तक अपने क्या सीखे भाई? देखो अभी तक अपने क्या सीखे? पहला सर एंटरप्रेन्योर क्या है? एंटरप्रेन्योर एक पर्सन है। एंटरप्रेन्योर क्या है? एक पर्सन। पर्सन के बाद उसका एंटरप्रेन्योर एक पर्सन है, ठीक, जो लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर जो लैंड लेबर कैपिटल को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है, रिस्क लेता है, जो अपने बिजनेस में जो बिजनेस कर रहा है वो अलग तरीके से कर रहा है, लोगों से हट के कर रहा है, सेम बिजनेस नहीं कर रहा है, जैसा पड़ोसी कर रहा है वैसा नहीं, पड़ोसी से अलग बिजनेस कर रहा है, पड़ोसी से जो बिजनेस कर रहा है वो अलग तरीके से, साथ ही साथ कैलकुलेटेड, कैलकुलेटेड क्या ले रहा है? रिस्क ले रहा है, ठीक है ना। जो विजनरी है, मेहनती, पैशनेट है, इसके अंदर परसिस्टेंट, तो बेसिकली बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग है, एडेप्टेबिलिटी का फीचर्स है, लीडरशिप की क्वालिटी है, ग्रुपिज्म में बिलीव करता है, पूरे पर्सन्स को हम लोग क्या बोलते हैं? एंटरप्रेन्योर। क्या करते हैं? एंटरप्रेन्योर। फिर हम लोग पढ़े एंटरप्रेन्योरशिप। सर एंटरप्रेन्योरशिप प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, प्रॉब्लम से अपॉर्चुनिटी को कंसीडर करना, उस अपॉर्चुनिटी से एक नए बिजनेस को खड़ा करना और सोसाइटी में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट को लाना, इस प्रोसेस का नाम, पूरे प्रोसेस, प्रोसेस का नाम क्या है? एंटरप्रेन्योरशिप। अच्छा, जो बिजनेस बन करके खड़ा उतरा उसका नाम क्या है? एंटरप्राइज। तो आज के लिए बस आज पहला क्लास था। नेक्स्ट क्लास आप लोगों का कब है? कल कौन सा क्लास? रूटीन शेयर किया था मैंने?
अच्छा रूटीन में मैं शेयर कर दूंगा, ठीक। तो अभी अभी राइट नाउ अभी देखो पहला क्लास है ना, मतलब ये जो फर्स्ट वीक है ना, ये डेमो वीक है, समझ रहे हो ना। हम लोग का हर वीक एक एक घंटा अभी क्लास, अभी एक एक घंटा क्लास हो रहा है, नेक्स्ट वीक से भयानक क्लास होगा, मतलब डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास होगा। रीज़न क्या है ना, हर दिन नया, हर दिन नया नया एडमिशन हो, ज़्यादा पढ़ा देंगे ना तो बोलेगा सर ज़्यादा पढ़ा दिए। तो राइट नाउ इतना ही है आज के लिए।